स्वागत है दोस्तों आपका हमारी क्लास में। प्राचीन भारत के इतिहास में जो हमने टॉपिक छोड़ रखा था अभी तक अभी तक आपने आधुनिक भारत का इतिहास देखा हुआ है, तो बहुत सारे हमने टॉपिक उसमें कवर कर रखे हैं। स्वतंत्रता संघर्ष चल रहा है, तो अभी हम लोग इसमें देखेंगे प्राचीन भारत के इतिहास से संबंधित। अभी हमने इसमें जो सैंधव सभ्यता है, ऋग्वैदिक और उत्तर वैदिक काल, इसको स्किप किया हुआ है। इसको अलग एक टॉपिक लेके आएंगे एग्ज़ाम के ठीक पहले, ताकि वो आपका कवर हो जाए। अभी जो एक क्रम बनता है हमारा वो छठी शताब्दी ईसा पूर्व से बनता है। तो हम देखेंगे द्वितीय नगरी क्रांति का दौर किस प्रकार प्रारंभ होता है, कैसे महाजनपदों का उदय होता है। तो दो ग्रंथ हमें मिलते हैं, एक बौद्ध में मिलता है, एक जैन में मिलता है। अगर बौद्ध ग्रंथ की बात करें तो वो है अंगत्तुर निकाय, अंगत्तुर निकाय, और दूसरा है भगवती सूत्र। ये जैन साहित्य का है, भगवती सूत्र। तो इन दोनों के नाम याद कर लें। इन दोनों में 16 जनपदों का उल्लेख मिलता है। ये जो 16 जनपद हैं, एक्चुअली ये महाजनपद, तो 16 महाजनपदों का उल्लेख मिलता है। जो गंगा यमुना की घाटी है, देखें तो इस दोआब में उस समय द्वितीय नगरी क्रांति होती है, छोटे-छोटे नगरों का उदय होता है और बाद में ये एक बड़े नगर का रूप ले लेते हैं। तो हम अपने लेक्चर में क्या-क्या देखेंगे उनको पहले एक नज़र डाल लेते हैं। हमें यहाँ पर वस्तु स्थिति पता, पता होनी चाहिए 16 जनपदों की। हमारे जो प्रश्न आते हैं इनकी राजधानियों को लेकर, वर्तमान में इनकी स्थिति कहाँ है तो उसको हम एक मानचित्र के जरिए पढ़ेंगे। इनसे संबंधित प्रमुख बातें क्या हैं, और जब हम पढ़ेंगे हर्यंक वंश, शिशुनाग वंश और नंद वंश, तो हमारे सामने ये मैप होगा और समझेंगे कि कैसे उन्होंने अपने संबंध स्थापित किए और कैसे उन्होंने अपना साम्राज्य विस्तार किया और मगध बाद में एक बड़ा राज्य बन जाता है। तो सबसे पहले जानते हैं इनकी जो वो 16 महाजनपद हैं वो कौन-कौन से हैं, तो उनको देख लेते हैं। 16 महाजनपदों में एक एक करके पढ़ लेते हैं, कोई इनका क्रम नहीं है कि आपको सीरियल से ही याद करना है, तो एक एक करके पढ़ते हैं। सबसे पहले देखते हैं कि यहाँ पर जो आपका कुरु है, दिल्ली का भाग, वो कौन सा क्षेत्र है। तो जो कुरु है, आप देखेंगे मैंने इनको सबके लिए एक ब्लॉग भी बना रखा है, इनको आप सर्च करें कि इनको आसपास इनके एरिया जो है वो कहाँ पर हैं। जैसे हमने कुरु का ये क्षेत्र बना रखा है, कुरु की राजधानी थी इंद्रप्रस्थ। वर्तमान अगर दिल्ली की बात करें हस्तिनापुर, तो वो क्षेत्र कौन सा था? कुरु का।
तो हस्तिनापुर की राजधानी थी ये कुरु। इससे ही लगा हुआ भाग था पांचाल। पांचाल जो है वो बरेली का जो क्षेत्र है वही यहाँ पर आता है। आप देखेंगे कि यहाँ पर बरेली का क्षेत्र आता है। तो पांचाल जो है वो बरेली का आसपास का क्षेत्र है। ये एक उत्तरी पांचाल था और एक दक्षिणी पांचाल था। तो उत्तरी पांचाल की जो राजधानी थी वो थी अहिछत्रा, और जो दक्षिणी काम थी वो दक्षिणी काम्पिल्य की पांचाल की उसकी राजधानी थी काम्पिल्य। तो इनका अगर याद करना हो तो कुरु की राजधानी क्या थी? इंद्रप्रस्थ। पांचाल की राजधानी क्या थी? एक उत्तरी अगर बात करें तो अहिछत्र और दक्षिणी बात करें पांचाल की तो काम्पिल्य। और इनसे लगी हुई स्थिति आप इसको मैप के जरिए देख लें कि पांचाल कहाँ पर स्थित है। ऐसे ही आगे चलते हैं, इसमें लगा हुआ कौशल है। तो कौशल जो है वर्तमान में फैजाबाद अयोध्या का जो क्षेत्र है वो कौन सा है? कौशल। तो यह कौशल का क्षेत्र, कौशल एक शक्तिशाली राज्य था। कौशल के बारे में देखें तो कौशल में एक उत्तरी कौशल था, एक दक्षिणी कौशल था। उत्तरी कौशल में था उसकी राजधानी थी श्रावस्ती और दूसरी थी कुशावती। तो कुशावती में प्रसेनजित थे, प्रसेनजित वहाँ के राजा हुए। प्रसेनजित की आ, के पिता थे महाकौशल। प्रसेनजित की बहन से विवाह हुआ था बिंबिसार का। अब देखेंगे महाकौशला से इनसे संबंध स्थापित हुए थे, राजनीतिक संबंध। तो ऐसे करके अभी हम इसको कोरिलेट करके पढ़ेंगे तो बहुत अच्छे से समझ जाएंगे। देखिए, जब हम कभी इस तरीके से राजधानी याद करते हैं, जब कभी हम कोशिश करते हैं कि हमें इनकी लोकेशन याद हो, तो हम उनके फैक्ट को याद कर लें, क्योंकि होता क्या है कि हम जल्दी जल्दी उसको पढ़ते हैं और फिर बाद में मिस कर जाते हैं। तो कुरु को आपने अगर महाभारत देखा हो तो हस्तिनापुर पांचाल का बार बार उल्लेख होता है। पांचाल, पांचाली शब्द आपने सुना होगा, तो पांचाली किसको कहते हैं? द्रौपदी। तो इनको याद रखें कि हस्तिनापुर से लगा हुआ पांचाल का क्षेत्र, कौशल, कौशल नरेश। फिर इसको आप याद रख सकते हैं कि इसमें किसकी राजधानी क्या थी, तो इसकी राजधानी एक श्रावस्ती थी उत्तरी और एक दक्षिणी थी कुशावती। इसको मैंने यहाँ पर लिखा नहीं है, कुशावती। जो इम्पोर्टेंट है, जो जनरली पूछा जाता है तो वो है कौशल की राजधानी श्रावस्ती। इसी तरीके से अभी इनको दोनों को हम छोड़ देते हैं, गंगा के ही किनारे चलते हैं। तो ये जो वत्स यहाँ पर लिखा हुआ है, एक्चुअली वर्तमान का जो इलाहाबाद का क्षेत्र है वो वत्स था। तो वर्तमान इलाहाबाद का क्षेत्र देखिए, गंगा और यमुना आके मिलती हैं तो ये वत्स क्षेत्र है। और वत्स की राजधानी क्या थी? तो वत्स की राजधानी थी कौशाम्बी। इसको मैंने यहाँ पर मेंशन कर दिया है, वत्स की राजधानी कौश कौशाम्बी।
तो वर्तमान कौशाम्बी क्षेत्र, इलाहाबाद का क्षेत्र जो है वो क्या है? वत्स। आइए देखते हैं इसके बाद और कौन सा है। तो काशी, वारा वर्तमान जो वाराणसी है वो कौन सा था? काशी। तो ये व्यापार और शिक्षा का बहुत अच्छा केंद्र था। इसके बाद एक देखते हैं मगध। मगध जो था वो सोलह महाजनपदों में सर्वाधिक शक्तिशाली महाजनपद था। इसी ने ही बाद में सभी राज्यों को जीत करके यहाँ पर एक बड़े साम्राज्य का उदय होता है, ये हम लोग अभी आगे पढ़ेंगे। तो मगध की जो राजधानी थी वो थी गिरिब्रज या राजगृह। बाद में इसकी राजधानी पाटलिपुत्र बनती है उदयन द्वारा। इसके बाद जो बिहार का उत्तरी भाग है लगा हुआ बंगाल का, वो है अंग। अंग राजकर्ण आपने नाम सुना होगा। तो अंग प्रदेश पर विजय प्राप्त करते हैं बिंबिसार और बाद में वहाँ पर अजातशत्रु को अपना उनका उनको वहाँ राजा बनाते हैं। तो अंग की राजधानी थी चंपा। तो सबकी राजधानियाँ याद हो जाएं। मगध की राजधानी कौन सी थी? बिंबिसार, राजगृह या गिरिब्रज। तो अब केवल हम नदियों के किनारे वाले इनको जो है हमने इनको देखा। तो सबसे पहले देखा कुरु, कुरु की राजधानी इंद्रप्रस्थ। पांचाल, पांचाल की दो राजधानियाँ, उत्तरी काम्पिल्य अहिछत्र और दक्षिणी काम्पिल्य। फिर कोसल, कोसल की राजधानी कौन सी होगी? तो श्रावस्ती और कुशावती। इसी तरीके से वत्स देखें तो इलाहाबाद के क्षेत्र में तो वत्स की राजधानी हो गई कौशाम्बी। काशी की वाराणसी या काशी ही। मगध, मगध की राजगृह गिरिब्रज, अंग की चंपा। तो आप देखिए जब आपके दिमाग में आएगा कि गंगा यमुना के ठीक किनारे कौन से महाजनपद थे तो वो आपको बहुत अच्छे से याद हो जाएगा इनकी लोकेशन। तो आप जो वर्तमान क्षेत्र का मिलाने का क्वेश्चन आता है वो गलत नहीं करेंगे, क्योंकि एक माइंडसेट हो जाता है कि नदी के बहाव के क्रम में आप आगे बढ़ेंगे तो बहुत अच्छे से ये याद हो जाएगा। ठीक है, अब इसमें जो हमने दो छोड़ रखा है ये वास्तव में उस समय के ये गणतंत्र थे। क्या थे ये? गणतंत्र। जैसे वज्जी जो है वो आठ राज्यों का एक संघ था। इसमें लिच्छवी के जो प्रमुख राजधानी थी वो थी वैशाली। तो वज्जी की जो प्रमुख राजधानी थी वो क्या थी? वैशाली। एक्चुअली ये आठ राज्यों का एक गण गणतंत्र था। ये पूछा जाता है कि सोलह जनपदों में कौन-कौन से दो गणतंत्र थे, तो वज्जी और मल्ल। तो मल्ल जो है इसमें एक इम्पॉर्टेंट बात ये आती है कि बिहार का ही ये दोनों भाग है। जो उत्तरी भाग है वो वज्जी है, नेपाल से लगा हुआ, जो दक्षिणी भाग है वो मल्ल है, तो कुशीनगर वाला क्षेत्र। मल्ल की जो राजधानी थी वो दो थी, एक थी कुशीनगर और एक थी पावा। तो दो इसमें प्रमुख क्षेत्र थे, कुशीनगर और दूसरा पावा। इनकी खास बात क्या है कि यहाँ पर बौद्ध धर्म के जो गौतम बुद्ध थे उनका महापरिनिर्वाण होता है। तो यहाँ पर आप बुद्ध का महापरिनिर्वाण याद रखें। और पावा में महावीर, महावीर का महापरिनिर्वाण होता है। तो आप देखें कि बौद्ध और जैन दोनों से संबंधित है कुशीनगर और पावा। तो दोनों के महानिर्वाण किस संघ में हुए थे महाजनपद में? तो मल्ल में। तो आपने देखा यहाँ से कुरु, पांचाल, कोसल, वत्स, काशी, मगध, अंग, ये हमने देखे क्रम से महाजनपद। दो हमने ऊपर देखा यहाँ पर वज्जी और मल्ल, ये कैसे हैं? गणतंत्र। ये सभी कैसे हैं? बाकी राजतंत्र। यहाँ पर राजा हुआ करते थे, यहाँ पर लोकतंत्र था, यानी कि वहाँ की जनता शासक अपना चुनती थी, कई संघ मिलकर के अपना एक शासन चलाते थे। अब इनसे संबंधित जो इनकी राजधानियाँ हैं वो हमने जान ली। आइए चलते हैं इनसे लगे हुए जो राजस्थान का क्षेत्र है वो था मत्स्य। मत्स्य जो है इसकी राजधानी थी विराटनगर। आपने सुना हो महाभारत में कि वहाँ के राजा विराट थे, राजा विराट जिन्होंने पांडवों को शरण दी थी। तो इनकी राजधानी क्या थी? मत्स्य की विराट। तो ये आधुनिक जो जयपुर का क्षेत्र है, राजस्थान का क्षेत्र है, वो कहाँ पर है? मत्स्य। अब इसके बाद आगे चलते हैं इधर, तो जो मथुरा का क्षेत्र है, देखिए यमुना से लगा हुआ है, तो यहाँ पर ये मथुरा का क्षेत्र है। तो सूरसेन जो है, सूरसेन की राजधानी क्या थी? मथुरा। ये इंपॉर्टेंट है। मथुरा में कौन थे? तो मथुरा के राजा कृष्ण थे, तो कृष्ण से संबंधित है, तो आपको ऐसे याद रहेगा, सूरसेन मथुरा। इसी तरीके से इसका जो बुंदेलखंड वाला क्षेत्र है वो है चेदी। तो चेदी की जो राजधानी थी वो थी सोथीवती या कहीं कहीं शुक्तिमती मिलता है। तो आप देखें तो महाभारत काल में एक राजा का उल्लेख मिलता है शिशुपाल का। तो चेदी के राजा कौन थे? शिशुपाल, जिनकी हत्या कृष्ण भगवान करते हैं। तो आप देखिए लगा हुआ था सूरसेन और चेदी, तो ये कृष्ण भगवान से संबंधित हो गया और ये शिशुपाल से संबंधित हो गया। तो चेदी, चेदी की राजधानी क्या हो गई? सोक्तिवती या सुत्तिमती। सूरसेन मथुरा, मत्स्य विराटनगर। अवंती, अब देखें तो यमुना से लगा हुआ नर्मदा नदी तक का जो क्षेत्र था लगभग, वो जो है अवंती में आता है। अवंती का उल्लेख कई बार आपको मिलेगा, अभी मैं पढ़ाऊंगा किस प्रकार मगध से यहाँ पर मैत्री संबंध स्थापित होते हैं। इसी तरीके से अवंती की जो, हाँ, अवंती की जो राजधानी थी वो देख लेते हैं। तो अवंती का जो उत्तरी क्षेत्र था उसकी राजधानी थी उज्जैनी, उज्जैनी। और जो दक्षिणी अवंती थी उसकी राजधानी थी माहिष्मती। माहिष्मती आपने नाम सुना होगा बाहुबली में, तो बड़ा ही ये प्रसिद्ध क्षेत्र था अवंती। अवंती एक बड़ा ही पावरफुल महाजनपद माना जाता है। तो अवंती की उत्तरी राजधानी उज्जैनी और दक्षिणी महिष्मती। इसी तरीके से महाजनपदों में सर्वाधिक जो दक्षिणी क्षेत्र था वो था नर्मदा नदी के दक्षिण में <clears throat> Godavari नदी के तट तक, वो था अस्मक। तो ये पूछा जाता है कि सबसे सर्वाधिक दक्षिणी महाजनपद कौन सा है, तो साउथ मोस्ट कौन सा है? अस्मक। इसकी राजधानी पोतना या पोटली थी।
इसी तरीके से एक महाजनपद हम देखते हैं यहाँ पर तो हमारे उत्तर में कश्मीर के क्षेत्र में, कश्मीर और पंजाब से लगा हुआ पंजाब प्रांत, कंबोज। तो कंबोज की राजधानी थी राजपुर और हाटक। राजपुर या हाटक इसकी राजधानी थी। अब आपको बता दें कि कंबोज से लगा हुआ गांधार था। गांधार और कंबोज ये दोनों घोड़े के लिए प्रसिद्ध थे। गांधार की राजधानी थी तक्षशिला। तो आपको पाकिस्तान, ये पाकिस्तान और अफगानिस्तान के बॉर्डर एरिया में मिलेगा गांधार। तो गांधार की राजधानी थी तक्षशिला। तक्षशिला व्यापारिक केंद्र के साथ साथ ये शिक्षा का भी एक बहुत अच्छा केंद्र था। तो दोस्तों, हमने अभी तक अपने इस टॉपिक में जो पढ़ा है उसमें ये जाना कि हमारे प्रमुख महाजनपद कौन से हैं, उन महाजनपदों की राजधानियाँ क्या हैं, इनकी वर्तमान लोकेशन क्या है, और अब हम इसके बारे में जानेंगे कि कैसे कौन-कौन से वंश कहाँ पर आते हैं। कुछ प्रमुख बातें इसमें हमने आपको जोड़ी हैं आगे, जिनको हम लोग पढ़ेंगे। तो अभी इसके बाद जानेंगे कि मगध का उत्कर्ष कैसे होता है, हर्यंक वंश की शुरुआत कहाँ से होती है और कैसे इनके आपस में ये सभी एक बन जाते हैं। तो इसके लिए देखिए हमारा अगला वीडियो जिसमें हम लोग पढ़ेंगे मगध का उत्कर्ष। Good bye.